क्या भगवा ध्वजा लेके चलना अपराध है भारत देश के अंदर? जय श्री राम बोलना क्या अपराध है भारत के अंदर? जय श्री राम बोलना अपराध है। बंगाल में सब मुस्लिमों ने पीछा करा, कर्नाटक में सब मुसलमानों ने पीछा करा। विधर्मी मुझको देख के पत्थर मारे।
ना हम कह रहे हैं आप करो पत्थर, जिस मांगो पूरे पूरे इलाके में कह के दिखा रहे पत्थरबाजी करो। बाबा की एक कॉल आ जाए बस और बता दे कौन सा पत्थरबाज हाथ चढ़ा देंगे, नू ही चढ़ा देंगे पूरा।
मुझसे पूछते आपके साथ कौन कौन है, मैं कहता हूँ मेरे साथ हनुमान जी है। तो बोलते और कौन कौन है? मैंने हनुमान जी है भाई, हनुमान जी है तो सब है। मुस्लिम बच्चे को मदरसे में कुरान के बारे में पूरी जानकारी मिली, सिख बच्चे को गुरु वाणी मिली, कैथलिक को बाइबल मिली, हिंदू को गीता रामायण नहीं मिली और इनको षड्यंत्र मिला। जो पिछली सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, उसने संविधान में अट्ठाईस उनतीस तीस ए लगा दिया कि आप हिंदू धर्म के बारे में पढ़ा नहीं सकते, तो हमें षड्यंत्र का घोल मिला और हमारे लोग हमारे ही धर्म के बारे में नहीं जानते। आज भारत में 95% लोग गणेश जी की आरती नहीं जानते हैं और अपने धर्म पे खुद ही प्रश्न चिन्ह लगाते।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी, आप देख रहे हैं News Tank. बाबा बवंडर नाथ की यात्रा जो है काफ़ी चर्चा में थी। लगातार लोग ये जिस जिस राज्य में से जा रहे थे, जहां गुजर रहे थे, लोग इनको रोक करके पूछ रहे थे कि आखिर ये इतनी लंबी यात्रा पर क्यों निकले हुए हैं। आज वो दिल्ली में पहुंचे हुए हैं। आप, आपको दिखाएंगे इनसे बात करके कि ये यात्रा का क्या उद्देश्य है और अब जब ये यात्रा ये समाप्त होने वाली है तो इनका क्या एक्सपीरियंस रहा इस पूरी जर्नी के अंदर। आप हमारे साथ बने रहिए। बाबा, सबसे पहले तो ये बताइएगा, दिल्ली में आज पहुंचे हैं, कितने दिन की यात्रा लगभग ये पूरी हो चुकी है?
जय श्री राम। जय श्री राम। ये राम जी की कृपा से यात्रा पूर्ण होने आ गई, मात्र दो दिन बाकी है, एक लाख किलोमीटर हो चुका है। यात्रा के दो उपदेश लेके हम इंदौर मध्य प्रदेश से 21 फरवरी 2021 को चले थे। प्रथम उपदेश इसका यह है कि 2024 में भगवान प्रवेश कर रहे हैं Ayodhya जी में, तो समस्त राम प्रेमी प्रभु प्रेमी Ayodhya जी आए। ये यात्रा में पूरे भारत के अंदर में प्रथम उपदेश जनमानस को आमंत्रित दिया।
जी बाबा जी, पूरी यात्रा पर जो है एक एक करके स्टेप वाइज बात करते हैं। जब आपने ये यात्रा शुरू की तब आपको लगा था कि ये एक लाख किलोमीटर की ये जो जर्नी है वो पूरी हो पाएगी, एक लाख किलोमीटर की यात्रा हो पाएगी?
ये मैं अ, अ, आपको पाँच अगस्त को ट्वेल्व थर्टी को भूमि पूजन हुआ था Ayodhya जी में, मैं उसका साक्षी था। भूमि पूजन के साक्षी होने के नाते मैंने आमंत्रण, राम जी ने प्रेरणा दी, राम जी की प्रेरणा से यात्रा आरंभ हुई और उन्हीं के प्रेरणा से, उनकी कृपा से ये यात्रा आरंभ करी और उनकी कृपा को साक्षी मान के यात्रा आरंभ करी और पूरे भारत में उनकी कृपा से ही यात्रा हो पाई है। हम तो यात्रा कर सकते नहीं थे, वो तो प्रभु का सहारा नहीं लेते, उनके नाम को नहीं जपते तो यात्रा असंभव थी। इस यात्रा में आरंभ किया तो बारह ज्योतिर्लिंग, चार धाम, सात सप्तपुरी, पच्चीस राज्य। इस यात्रा के अंदर मैं बंगाल गया। बंगाल में ये भगवा को ध्वजा को देख के विधर्मी इसके पीछे पड़ते थे। कर्नाटक के अंदर मेरे पे हमले हुए, केरला में मेरे गाड़ियों का पीछा करा, भारत के बहुत सारे ऐसे हिस्से हैं जहाँ इसका बहुत अपमान हुआ है। मेरा अपराध ये है कि मैं भगवा ध्वजा लेके भारत में यात्रा कर रहा हूँ।
तो उन लोग भगवा देख करके पीछा कर रहे थे गाड़ी का, हमला भी कर रहे थे।
पीछे पड़ जाते भगवा देख के पीछे पड़ जाते थे, झुंड होते थे उन लोगों के, और गाड़ियों से भी उन्होंने पीछा करा कई जगहों। वो तो मेरे साथ हनुमान जी नहीं होते और पवित्र आत्माओं की शुभकामना नहीं होती तो मैं यहाँ नहीं आ पाता।
तो आप कह रहे हैं कि जो मुस्लिम बहुल वाले एरिया थे या फिर ऐसे स्टेट थे
मुस्लिम मुस्लिम बंगाल में सब मुस्लिमों ने पीछा करा, कर्नाटक में सब मुसलमानों ने पीछा करा, ये मुस्लिमों ने मेरा पथराव करा। टीएमसी जीती थी बंगाल में, मार्च में मैं वहाँ पे था, 21 में मैं ये यात्रा लेके गया, टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने मेरे पे पथराव करा। ये आज की बात नहीं है, ये यात्रा जो है Bawandar Baba के नाम से सोशल मीडिया पे अपलोड है और एविडेंस सारे के सारे पहले दिन से आज तक मैंने अपलोड करे, तो ये सब सबूत के साथ में यात्रा है।
यात्रा के दौरान कोई ऐसे नारे लगा रहे थे जिसकी वजह से ये हमला हो रहा था या कुछ ऐसा आपने किया जिसको वो लोग कहते हैं कि भड़काने का आप काम कर रहे हो ऐसा?
आ, मैं मैं ये ध्वजा लेके इस मार्ग से उस मार्ग पे जा रहा हूँ। मैं रास्ते में ना तो गाड़ी रोक रहा हूँ, मुझे इस पॉइंट से उस पॉइंट पे, इस मंदिर से उस मंदिर जाना है। अब इस बीच में मार्ग में विधर्मी मुझको देख के पत्थर मार रहे हैं। मेरा अपराध ये है कि मैं मेरे देश में भगवा ध्वजा लेके एक अकेला आदमी चल रहा है, ये मेरा अपराध है। अब बताओ, मैं मेरे देश में, मैं सनातन धर्म में मेरा जन्म हुआ है, तो मैं ये अपराध कर रहा हूँ क्या भगवा ध्वजा लेके चलना अपराध है? मैं आपसे पूछता हूँ, क्या भगवा ध्वजा लेके चलना अपराध है भारत देश के अंदर?
बिल्कुल नहीं।
तो इसमें क्या गलत है आप बताओ। आपका प्रश्न था, मैंने जवाब दिया, अब आप इसमें मेरे को बताओ ये गलत है कि सही है।
तो मतलब वो लोग हर बार ये कह देते हैं कि हिंदू जो समाज के लोग हैं जो भगवा लेकर के चल रहे हैं वो भड़काते हैं, हम हमें इस तरीके के नारे लगाते हैं, उकसाने उभा देते हैं, इसलिए हम पत्थर मारते हैं।
इस तरीके के नारे लगाते हैं। जय श्री राम बोलना क्या अपराध है भारत के अंदर? जय श्री राम बोलना अपराध है भारत के अंदर? और इस धर्म में जन्मे है हम, हमारे आराध्य का नाम लेना अपराध है क्या? ये भड़काऊ भाषण है जय श्री राम बोलना? ममता बनर्जी बोलती है जय श्री राम बोलना गलत है। अब आपसे मैं पूछता हूँ, जय श्री राम बोलना कहाँ पे गलत है और इससे क्या भड़कता है?
वो कह रहे हैं मुस्लिम बहुल जो क्षेत्र है उनमें ही क्यों जाते हो आप, कहीं और से भी निकल सकते हो।
अरे वसुधैव कुटुंब, भारत के अंदर हर धर्म पंथ समुदाय को हम वसुधैव कुटुंब के लोग हैं। क्या आप संभावना की बात भारत में ही करते हो, बांग्लादेश पाकिस्तान में जाके क्यों नहीं करते हो संभावना की बात? आप भारत में ही कहते हो, जबकि हम पूरा संरक्षण देते हैं सभी को। हमने काटना सीखा ही नहीं है। हमारे धर्म में गीता रामायण में लिखा है वसुधैव कुटुंब, हम सब एक दूसरे के भाई बहन सखा संबंधित। ये
कि जो आप यात्रा में आपने कहा पहला उद्देश्य था कि Ram Mandir को लेकर, Ram Mandir का जो आमंत्रण है वो देना, तो अभी तक आपको लग रहा है कितने लोगों को आपने ये आमंत्रित कर दिया होगा Ayodhya के लिए और 2022 के लिए, और क्यों आपने चुना कि ये आमंत्रण जो है पूरे देश में जाना चाहिए?
Ayodhya जी का आमंत्रण। ये चुना इसलिए है कि आ, मैं भूमि पूजन का साक्षी हुआ।
मेरे मन में राम जी ने प्रेरणा दी कि कोरोना का टाइम है, 170 Invitation आए हैं और लोग इसमें आ नहीं पाए हैं किसी वजह से, और ईश्वर ने मुझको राम जी की कृपा से मैं आया हूँ, तो उन्होंने माध्यम बनाया है, तो मैं एक माध्यम बन के जिन लोगों तक आमंत्रण नहीं पहुँचा है, मैं साक्षी होने के नाते मैं मेरे भगवान के धर्म रहेगा तो देश रहेगा, तो गांव परिवार मकान दुकान गाड़ी घोड़ा मोबाइल रहेगा। धर्म कुरान के आधार पे देश है, गांव परिवार है, बाइबल के आधार पे देश है, गांव परिवार है, जीवन है। गीता रामायण के आधार पे देश इसलिए नहीं है क्योंकि हम लोग इसका जाने अनजाने अपमान करते हैं और हमारा स्तंभ 500 साल से खोया हुआ था, तो आज हमारा स्तंभ तैयार हो रहा है, तो हमारा हिंदू राष्ट्र मंदिर बनने के बाद ही बन पाएगा।
आपको लग रहा है ये इंतज़ार जो था अब वो ख़त्म हो रहा है और एक वो घड़ी आ रही है जिसका पूरे देश को इंतज़ार था?
पूर्ण रूप से इस देश में जब ये यात्रा करी है तो यात्रा में ये जनमानस मिला है मुझे। इनमें जो पिछले 10, 15, 20 सालों से जो हिंदू धर्म के बारे में देख, मतलब उसके अपमान को देख के आगे बढ़ जाता था, कभी बोलता नहीं था, आज सनातन धर्म के लोग अपने धर्म के प्रति आने लगे और ईश्वरीय शक्ति भी साथ दे रही है, जनमानस भी इसके प्रति अब आगे बढ़ने लगा है और 2024 में एक बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है भारत के अंदर सनातन धर्म में, अपमान से सम्मान की ओर।
जैसे हम लोग भी मीडिया में सर्वे करते हैं, अलग अलग जगहों पर जाते हैं, फिर पता लगाते हैं कि देश का क्या माहौल है, लोगों का क्या मूड है। तो सबसे ज़्यादा तो मुझे लग रहा है आपने सटीक सर्वे तो आपने ही किया होगा, आप सबसे ज़्यादा जगहों पर गए, लोगों से मिले, तो क्या आपको माहौल लगा? लोगों के अंदर बदलाव कुछ आ रहा है, लोगों में जागरूकता आ रही है अपने धर्म को लेकर, अपने समाज को लेकर के?
भारत में आ, हर समुदाय, हर जनमानस रहता है, हर पंथ के लोग रहते हैं, धर्म के लोग रहते हैं। सिख समुदाय गुरुवाणी जानता है, वाहे गुरु की इज्जत करना, सम्मान करना जानता है। कैथोलिक बाइबल का सम्मान करना जानता है, मुस्लिम अल्लाह का सम्मान करना जानता है, क्योंकि हिंदू खुद अपने देवी देवता का अपमान करता है और आगे बढ़ जाता है। वजह यह है इन्हें शिक्षा नहीं मिली। मुस्लिम बच्चे को मदरसे में कुरान के बारे में पूरी जानकारी मिली, सिख बच्चे को गुरु वाणी मिली, कैथोलिक को बाइबल मिली, हिंदू को गीता रामायण नहीं मिली और इनको षड्यंत्र मिला। जो पिछली सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, उसने संविधान में अट्ठाईस उनतीस तीस ए लगा दिया कि आप हिंदू धर्म के बारे में पढ़ा नहीं सकते, तो हमें षड्यंत्र का घोल मिला और हमारे लोग हमारे ही धर्म के बारे में नहीं जानते। आज भारत में 95% लोग गणेश जी की आरती नहीं जानते हैं और अपने धर्म पे खुद ही प्रश्न चिन्ह लगाते। किंतु अभी कुछ कार्य होने लगे, योगी जी, मोदी जी ये जो कार्य कर रहे हैं, इससे इन्होंने शिक्षा में भी सुधार किया है और आज जनमानस जो है अपने धर्म का सम्मान करने लगा है। और कहीं ना कहीं जनमानस हो जो धर्म के लिए कार्य कर रहे हैं, प्रेमानंद जी, धीरेन्द्र शास्त्री जी, बहुत भी बहुत सारे लोग हैं जो धर्म के लिए कार्य करे, उन उनके पीछे अब जनमानस आने लगा है। और ये इतनी बड़ी बीमारी थी, अब इसको समय थोड़ा सा लगेगा हमको ठीक होने में, अभी ये आरंभ हुआ है।
दिल्ली के बाद Ayodhya जाने का आपकी तैयारी?
हाँ हाँ जी हाँ जी, पाँच दिसंबर को दिल्ली में अपनी बात रख के सुप्रीम कोर्ट में केस लगा के फिर यहाँ से जो है Ayodhya जी प्रस्थान रहेगा।
जितना मतलब आपका नाम चर्चा में रहा है उतनी आपकी ये बाइक भी चर्चा में रही है, तो एक बार इसके बारे में भी बताइए कि क्या इसमें खास है इस बार, अगर स्टैंड पे लगा के दिखा दें या फिर वैसे कि क्या है ये, मतलब इस बाइक की भी काफ़ी चर्चा रही क्योंकि एक लाख किलोमीटर तो बहुत ज़्यादा होता है और इतना ये यात्रा करके आई है।
ये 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 इस यात्रा की सबसे बड़ा विषय ये रहा है, Ayodhya जी के राम जी के नाम से ये चली है। तो जा पे कृपा राम की हुई वहाँ पे कृपा करे सब कोई। जय जय श्री राम। उसके साथ में भी हनुमान जी महाराज इस पे विराजमान हुए। हनुमान जी के साथ में ये यात्रा पूरी अनुशासित है। ये राइडिंग किट है, हेलमेट आपसे बात करने के लिए खोला है। ये इधर इधर आइए, ये ट्यूबलेस गाड़ी है। ये इस पूरा सामान है, ठंड गर्मी बारिश का पूरा साधन है। इसके अंदर हम 80 प्रतिशत यात्रा पेट्रोल पंप पे सोके करी है, क्योंकि भारत के मंदिरों में एक बड़ी मात्रा में धर्म के नाम पे धंधा चल रहा है। कुछ ही संत महात्मा ऐसे हैं जो अपने धर्म के प्रति जागरूक है, नहीं तो बहुत बड़ी मात्रा में मंदिरों पे आज बिजनेस बना रखा है। बड़े बड़े मंदिरों पे धर्म के ठेकेदार इसके लिए नहीं बोलते, ये जनमानस आ जाता है लेकिन धर्म के ठेकेदार नहीं आते हैं। तो ये बालाजी सरकार ने ये पूरी यात्रा कर रही है। ये देखिए आप ये गाड़ी को एक बार गाड़ी दिखा दीजिए।
तरह का भगवा झंडा है जैसे अर्जुन के रथ पे लगा रहता था,
ये वही तो है रथ, ये रथ वही है, ये बालाजी सरकार, ये राम जी, एक ये भक्ति आपको उन्हीं ने चुना है।
धर्म की स्थापना के लिए।
हम एक माध्यम है, निमित्त मात्र आए तो प्रभु है। मुझसे पूछते आपके साथ कौन कौन है, मैं कहता हूँ मेरे साथ हनुमान जी है। तो बोलते और कौन कौन है, मैंने हनुमान जी है भाई, हनुमान जी है तो सब है, तो बालाजी है तो सब है हमारे साथ।
ना हम कह रहे हैं अब करो पत्थर, जिसमें अंगो पूरे पूरे इलाके में कह के दिखा रहे पत्थरबाजी करो, हम खड़े हैं यहाँ।
आ जाओ जिसकी माँ ने जिसकी माँ ने दूध पियाया हो।
जब तक हमारे बाबा हमारे बाबा है हमारे साथ, कोई पत्थर फेंक के दिखाए हम देखेंगे, हम खड़े सामने, मारो पत्थर।
जी की माँ ने दूध पियाया हो भाई हाथ लगा के दिखा दे।
पूरे इलाके के बीच में खड़ा होकर कह रहे हैं जब तक अगर बाबा की एक कॉल आ जाए बस और बता दे कौन सा पत्थरबाज हाथ चढ़ा देंगे, नू ही चढ़ा देंगे पूरा।